दोस्तों, इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं कि virtual आईडी से आधार कार्ड को कैसे download करें। आपको पता है कि 16 डिजिट की जो virtual आईडी होती है, उससे हम आधार कार्ड को कैसे download कर सकते हैं। दोस्तों, virtual आईडी से आधार कार्ड को download करने के लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। दोस्तों, क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद सर्च बार में आपको टाइप कर देना है U I D A I और दोस्तों सर्च कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप U I D A I लिखकर सर्च करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से पहली वेबसाइट देखने को मिल जाएगी U I D A I dot G O V dot in. आपको दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप U I D A I dot G O V dot in पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। आप लोग देख सकते हो अभी हमारे में दोस्तों जो वेबसाइट की लैंग्वेज है वो हिंदी में दिखा रहा है। यदि आपके में इंग्लिश है तो आपको कुछ नहीं करना है, यदि आपके में कोई अदर लैंग्वेज दिखा रहा है तो आपको चेंज कर लेना है। थ्री लाइन के सामने ए और आ का ऑप्शन इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों हम इंग्लिश पर टाइप कर देंगे। जैसे ही दोस्तों हम इंग्लिश पर सिलेक्ट कर देंगे दोस्तों हमारी इस वेबसाइट की जो भी लैंग्वेज है वो दोस्तों इंग्लिश में चेंज हो जाएगी। शायद दोस्तों आपने पहले जब सर्च किया हो तो आपके में इंग्लिश ही दिख रही हो। दोस्तों आपको यहाँ से क्रॉस के आइकन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्रॉस के आइकन पर क्लिक करने के बाद आपको दोस्तों पहला ऑप्शन मिल रहा है अपडेट आधार और दूसरा ऑप्शन है दोस्तों गेट आधार। दोस्तों गेट आधार में आपको download आधार पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप गेट आधार में तीसरे वाले नंबर download आधार पर क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन दिखाई देगी। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आ जाना है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा download आधार, आपको दोस्तों इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप download आधार पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से स्क्रीन देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल रही है, Aadhaar number, enrolment enrolment ID और virtual आईडी। दोस्तों हमें virtual आईडी से download करना है तो हम तीसरे ऑप्शन पर टिक कर देंगे virtual आईडी। अब दोस्तों आपको यहाँ पर virtual आईडी को टाइप कर देना है, कैप्चा को फिल कर देना है। यदि आपको कैप्चा समझ में नहीं आता है तो आप यहाँ से दोस्तों चेंज भी कर सकते हो जब तक दोस्तों आपको समझ में ना आ जाए। जैसे ही समझ में आ जाए इंटर कैप्चा करो, virtual आईडी डालो, सेंड ओटीपी करो। दोस्तों हम फटाफट से यहाँ पर virtual आईडी और कैप्चा को फिल कर देते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हो हमने ऊपर आधार नंबर वो virtual आईडी को टाइप कर दिया है। 16 डिजिट की virtual आईडी को टाइप करने के बाद यहाँ पर कैप्चा फिल कर दिया है। अब हम दोस्तों सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही दोस्तों सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके दोस्तों रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ जाएगा। आप लोग देख सकते हो ओटीपी आ गया है। उस ओटीपी को दोस्तों यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं। आप लोग देख सकते हो दोस्तों हमने यहाँ पर ओटीपी को टाइप कर दिया है। ओटीपी को टाइप करने के बाद यदि आपको मास्क्ड आधार चाहिए तो आपको do you want a masked Aadhaar पर क्लिक कर देना है, नहीं तो आपको वेरीफाई एंड download पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप वेरीफाई एंड download पर क्लिक कर दोगे तो आप लोग देख सकते हो आपका जो आधार कार्ड है वो सक्सेसफुली download हो गया है। दोस्तों आधार कार्ड download होने के बाद आपको क्या करना है, आपको दोस्तों आ जाना है फाइल्स में, जहाँ पर दोस्तों आप क्रोम से कोई भी डॉक्यूमेंट download करते होगे वो दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता होगा।
आपको दोस्तों डॉक्यूमेंट में आने के बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ पर दिख रहा है ई आधार, आपको दोस्तों इसी पर क्लिक कर देना है और यहाँ से पीडीएफ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ई आधार पर क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पर एक फाइल होती है जो यहाँ पर दोस्तों पासवर्ड एक डालना पड़ता है, तभी जो है आधार कार्ड ओपन होता है। दोस्तों यहाँ पर हम क्या पासवर्ड डालेंगे वो हम आपको बता दें। दोस्तों यहाँ पर आपको अपने नाम के आगे के दोस्तों चार लेटर वो भी आपको कैपिटल में डाल देने हैं और डेट ऑफ बर्थ के चार लेटर आपको लास्ट के डाल देने हैं और ओके पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ओके पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर क्या है, आधार कार्ड आपका दोस्तों डाउनलोड हो गया है। अब आप दोस्तों इसे प्रिंट भी करवा सकते हो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, पसंद नहीं आई है तो डिसलाइक कर देना।